Lucknow Varanasi Highway के दो बाईपास में मुआवजे के नाम पर तीन सौ चौरासी करोड़ रुपए लुटाने वाले अफसरों पर कार्रवाई शुरू हो गई है। सबसे पहले कार्रवाई तलवार पीसीएस अशोक कनौजिया, एडीएम वित्त एवं राजस्व अंबेडकर नगर पर लटकने लगी है। सरकार ने उनके खिलाफ विभागीय जांच शुरू करा दी है। इसकी जिम्मेदारी अयोध्या के मंडलायुक्त को सौंपी गई है। लखनऊ से वाराणसी को जोड़ने वाला राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या माइनस छप्पन मुसाफिरखाना तहसील से होकर गुजरता है। वर्ष 2014 में इस हाईवे के चौड़ीकरण के प्रस्ताव को केंद्र सरकार से मंजूरी मिली थी। इस पर एनएचएआई ने हाईवे चौड़ा करने के साथ ही जगदीशपुर व मुसाफिरखाना में बाईपास के निर्माण का प्रस्ताव बनाया था। जिला प्रशासन के निर्देश पर मुसाफिरखाना में करीब सात माह तैनात रहे एसडीएम आरडी राम ने मुआवजा निर्धारण व वितरण के साथ ही बाईपास के 30 गांवों में भूमि अधिग्रहण की प्रक्रिया शुरू की। आरडी राम के बाद 19 सितंबर 2015 को अशोक कनौजिया को इस पद की जिम्मेदारी मिली। वे 25 मार्च 2016 तक मुसाफिरखाना के एसडीएम रहे। 30 गांवों से गुजरने वाले दोनों बाईपास के लिए अवार्ड करने और मुआवजा वितरण का काम एसडीएम आरडी राम के समय में शुरू हुआ था। आरडी राम 23 फरवरी 2015 से 28 सितंबर 2015 तक मुसाफिरखाना के एसडीएम रहे। प्रशासनिक सूत्र बताते हैं कि सेवानिवृत्त आरडी राम के खिलाफ कार्रवाई के लिए भी शासन ने डीएम को पत्र लिखा गया है। अशोक कनौजिया ने बांटे थे 207 करोड़ रुपये। तीन सौ चौरासी करोड़ रुपये के इस घपले में प्रथम दृष्टया दोषी मिले अफसरों ने इस पर रोक लगाए जाने तक 90% मुआवजा वितरित कर दिया था। मुआवजा वितरण की रूपरेखा तैयार करने वाले आर डी राम ने महज तीन करोड़ रुपये का मुआवजा बांटा था। 19 सितंबर 2015 को मुसाफिरखाना एसडीएम का दायित्व संभालने वाले अशोक कुमार कनौजिया ने कई गांवों का अवार्ड करने के अलावा 207 करोड़ रुपये का मुआवजा बांटा। 26 मार्च 2016 से 14 जुलाई 2016 तक यहां के एसडीएम रहे सुभाष चंद्र प्रजापति ने एक सौ चौरासी करोड़ का मुआवजा बांटा। 22 जुलाई 2016 से 10 दिसंबर 2016 तक रहे वेद प्रकाश मिश्र ने 37 करोड़ तो 10 दिसंबर 2016 से 3 जुलाई 2018 तक रहे अभय कुमार पांडेय ने 116 करोड़ रुपये का मुआवजा वितरित किया। अभय के समय तक करीब 90 फीसदी मुआवजा बांट दिया गया। मुआवजा वितरण पर रोक तब लगी जब दिसंबर 2020 में एनएचएआई ने डीएम कोर्ट में इस गड़बड़ी को संज्ञान में लाते हुए एक वाद दायर किया। डीएम ने कराई जांच तो सामने आया मामला। दो साल पूर्व डीएम कोर्ट में वाद दायर होने के बाद मुआवजा वितरण तो रोक दिया गया, लेकिन दोषियों की पहचान नहीं हुई। पिछले महीने डीएम राकेश कुमार मिश्र ने एक शिकायत मिलने के बाद मामले की जांच कराई तो इतना बड़ा घोटाला सामने आ गया।
एडीएम न्यायिक राजकुमार दुबे की टीम ने जांच में पाया कि अफसरों ने बाईपास की कृषि योग्य भूमि के स्वामियों को भी एनएच से सटी भूमि के बराबर मुआवजा दिया। इससे सरकारी कोष को तीन सौ चौरासी करोड़ रुपये का चूना लगा।